तो कल का परफेक्ट टाइम प्रिडिक्शन अगर आप मिस नहीं करना चाहते हो और आज आपने मिस कर दिया नौ बज के ग्यारह मिनट पे, कोई आपको नहीं बताएगा मार्केट ओपन होने से पहले कि पंद्रह मिनट में मार्केट गिर जाएगा, वो भी देखेगा हंड्रेड पॉइंट से ज़्यादा, वो भी एक्सपायरी वाले दिन। तो इसमें कोई झूठ की बात तो है नहीं, आप समझ सकते हो कि दो मिनट हुए हैं, नौ बज के सत्रह मिनट हुआ है, दोनों कैंडल्स देख लीजिए आप, आराम से आपको दो सौ पॉइंट मिले हैं, पर लॉट पे पच्चीस सौ रुपये मिल रहा है, पाँच हज़ार का प्रॉफिट आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा बहुत छोटे इन्वेस्टमेंट से। तो मिस क्यों हो रहा है, एक महीने फॉलो करके देखिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, चार्ट की पावर पता चलेगी, टाइम प्रिडिक्शन की पावर पता चलेगी। और मुझे ऐसा लगता है कि अमेरिका में जो 22 मार्च को देखिएगा होने वाला है, 22, 21, 22 मार्च को देखिएगा जो आउटकम आने वाले, तो उनसे तीन एक्सपेक्टेशन बन रही हैं और उन तीन एक्सपेक्टेशन के बेसिस पे कम से कम बैंक निफ्टी 500 पॉइंट भाग सकता है। कितना? कम से कम 500 पॉइंट, यानी उनतालीस पाँच सौ का लेवल या फिर उनतालीस सात सौ का लेवल आपको देखने को मिल जाए तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। अब मैं आपको तीन वो पहले पॉइंट बता देता हूं और फिर मैं आपको फैक्ट बताता हूं, इंडिकेटर बताता हूं जो ये इंडिकेट कर रहे हैं। पहली चीज आपको पता है पूरे के पूरे अमेरिका के बैंकिंग सिस्टम में प्रॉब्लम हो चुकी है। आपको भी पता है बैंकिंग सिस्टम पूरी तरीके से खतरे में आ चुका है, क्योंकि एक नहीं दो नहीं टॉप बैंक्स, एक दो तीन क्रेडिट से उसके बाद तीन टॉप बैंक्स को लिक्विडिटी क्रंचेस हो चुके हैं। और ये टॉप बैंक्स हैं, जैसे आप ऐसा मान लीजिए कि इंडिया का H D F C bank problem में आ जाए या फिर I C I C I Axis bank आ जाए, कोटक महिंद्रा बैंक आ जाए, तो ये बहुत बड़ी बात हो जाएगी, मतलब ये टॉप बैंक है। तो इससे क्या हो जाता है कि छोटे बैंकों का क्या हो रहा होगा वो तो पता ही नहीं चल रहा, वो तो अभी आपको पता ही नहीं चल रहा छोटे मोटे बैंक क्या क्राइसिस में आ चुके हैं, उनकी बैलेंस शीट क्या हो चुकी है ये तो पता ही नहीं चल रहा है। तो इस कारण से फेड के ऊपर प्रेशर है कि कम से कम वो कुछ गलत ना बोले। क्या ना बोले? गलत ना बोले, यानी कि पहला तो कुछ ऐसा ना बोले जिससे और प्रॉब्लम क्रिएट हो जाए, कम से कम कुछ ऐसा बोले जिससे मार्केट खुश हो चुके। अमेरिका में 50% की आमदनी का जरिया कैपिटल मार्केट है और कैपिटल मार्केट पे अगर ज़्यादा प्रेशर आएगा तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि वहाँ की जो पब्लिक है वो सरकार से गुस्सा हो जाएगी। First thing. सेकेंड थिंग देखिएगा क्या है, आपको पता है बाइडन साहब पूरी तरीके से एश्योरेंस दे रहे हैं कि हम बैंकिंग सिस्टम को लेकर बहुत अच्छी तरीके से क्या है, तत्पर है, तो वो लिक्विडिटी को थोड़ा सा ईज कर सकते हैं। यानी कि अगर उन्हें देखिएगा रिलैक्सेशन देना है बैंकों को, बैंकों को डूबने से बचाना है, तो उन्हें लिक्विडिटी का ईज देना पड़ेगा, करेंसी का फ्लो देना पड़ेगा। तो इस कारण के भी बहुत सारे चांसेस हैं। थर्ड बहुत ही मेजर पॉइंट है जिसके टेन परसेंट ही चांसेस हैं कि फेड यहाँ पे पॉज कर दे, यानी कि एटलीस्ट कम से कम इस पर्टिकुलर, इस पर्टिकुलर मीटिंग में पॉज कर दे, भले आगे चल के बढ़ा ले तो वो अलग बात है। तो ये तीन आउटकम ऐसे हैं जिसके बेसिस पे एक बाउंस देखने को मिल सकता है, कम से कम 500 पॉइंट का, मैक्सिमम कितना देखने को मिलेगा वो नहीं पता, लेकिन तीन दिन में ही ऐसा होगा। ट्यूसडे तक आपको ऐसा होते हुए देखने को मिलेगा। अब मैं आपको क्यों कह रहा हूं, क्योंकि यहाँ पे सबके ऊपर ये एक प्रेशर आ चुका है कि फेड अब नेक्स्ट मीटिंग में क्या कहेगा। दूसरी बात, अगर वो रेट बढ़ाने जा रहा है तो वो जवाब क्या देगा, वो क्या करेगा, जवाब क्या देगा कि ये बैंकिंग के क्राइसिस हो रहे हैं तो आप इसको लेकर बहुत ही न्यूट्रल हैं, आपको कोई टेंशन नहीं हो रही है इन बैंकिंग क्राइसिस को लेकर। तो इस चीज का जवाब देखेगा, बहुत बड़ा जवाब होगा जब फेड सबके सामने आएगा प्रेस कॉन्फ्रेंस में। तो आपको पता है exactly what decision they will make on interest rate in coming month has become pretty much anyone's guess and investor Wall Street economist doing just that. तो अगर आप देखेंगे तो ये प्रिडिक्शन अपनाया जा रहा है। और ये भी आपको पता है कि इन्फ्लेशन इस बार डाउन हुआ है, हमारा भले नहीं डाउन हुआ इतना ज़्यादा, लेकिन अमेरिका में तो 0.5 बेसिस का देखिएगा डाउन ट्रेंड है, तो वो तो एक अच्छी बात है फेड के लिए। तो एटलीस्ट जब ये इस तरीके से कोलैप्स हो रहा है, collapse of the two largest regional US bank, Swiss regulators having a to pledge assistant to the Credit Suisse. तो अगर आप देखेंगे कि दो बड़े रीजनल बैंक कोलैप्स हो चुके हैं और स्विस यानी सेंट्रल बैंक को, स्विस सेंट्रल बैंक को क्या करना पड़ा है, फाइनेंशियल हेल्प देनी पड़ रही है क्रेडिट स्विस को। तो ऐसे में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम में क्या करना पड़ता है, आप चाहे जितने भी टफ हो लो, आपको जवाब देना पड़ेगा, अकाउंटेबल होना पड़ेगा और कुछ ऐसे स्टेप बनाने होंगे, बताने होंगे जिससे बैंकों को सुधारा जा सकता है अपकमिंग मंथ्स में, वरना डिपॉजिटर्स का क्या हो जाएगा, फेथ क्या हो जाएगा, हट जाएगा। तो ऐसे पर्टिकुलर चांसेस ये बहुत है कि कम से कम अगर फेड कुछ गलत नहीं बोलेगा तब भी इतना बाउंस बैक तो हमको मिल ही जाएगा, और या तो इतने एक्सपेक्टेशन में ये बाउंस बैक मिल जाएगा कि लाइक मतलब आपको बैंक निफ्टी उनतालीस छह सौ सात सौ के आसपास आते हुए देखने को मिले। अब इसका इंडिकेशन क्या हो रहा है, इसका इंडिकेशन दे रहा है two year bond yield. Two year bond yield कितना डाउन हुआ है, कितना गैप उसने फिल करा है, ये मैं आपको दिखाता हूं, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। टू ईयर बॉन्ड यील्ड देखिए, सारे बॉन्ड मार्केट इस समय डाउन है, आप देख सकते हो लगातार बॉन्ड, बॉन्ड मार्केट भी लॉस दे रहा है आपको, और बॉन्ड मार्केट लॉस दे रहा है तो आप समझ ही सकते हो। तो टू ईयर का बॉन्ड देखिएगा कितना पाँच तक पहुंच चुका था, और इनके बीच में जो गैप आ गया था तो वन पॉइंट वन का आ गया था, वन पॉइंट वन का आ गया था, अभी कितना है पॉइंट फाइव का, पॉइंट फाइव का गैप देखने को मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे डाउन कितना है, 5.1 से अब कितने पे आ गया, 3.9 पे। तो अगर बहुत मोटा मोटा माने तो 20% का बॉन्ड मार्केट में फॉल है। तो कहीं ना कहीं तो फेड कुछ ऐसा रिलैक्सेशन देने वाला है जिस कारण बॉन्ड मार्केट को ये पहले से अंदाजा हो चुका है और वो डाउन हो चुका है। तो ये एक बहुत ही बड़ा देखिएगा रिसर्च है कि ऐसा कुछ होने वाला है, बी रेडी फॉर इट। और कम से कम इतना बैंक निफ्टी में तो बाउंस बैक आपको देखने को मिलेगा ही विद इन 3 डेज में। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। Thank you so much.